Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 1991 में आई हुई thriller horror movie The Silence of the Lambs को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसकी IMDb rating 8.6 out of 10 है और ये रॉटन टोमेटो में 95% फ्रेश है। मूवी की शुरुआत में हमें इंसेन सा एक सिडिस्टिक सा सीरियल किलर जिसका नाम जेमी गब है और उसको बफेलो बिल के नाम से भी जाना जाता है, वो वापस से टाउन में आ गया है। बफेलो बिल जो है वो बेसिकली यंग लड़कियों को मार डालता है जिसके बाद वो उनकी स्किन को निकालता है। और जेमी गब जो है वो अपनी विक्टिम को स्किन करने के लिए ही जाना जाता है, जिससे वो वुमेन के सूट्स बनाता है उनके स्किन से, जिससे उसका नाम बफेलो बिल पड़ा है। आगे हमको जैक क्रॉफर्ड को दिखाया जाता है, एक एफबीआई एग्जीक्यूटिव जो डिसाइड करता है एक aspiring FBI agent Clarice Starling को एक चांस देने का और उसको ये टास्क असाइन किया जाता है। इस टास्क के लिए स्टार्लिंग काफी ज्यादा एक्साइटेड होती है, क्योंकि ये चांस है उसके पास अपने स्किल्स को प्रूव करने का, जिससे कि वो एफबीआई में आगे काम कर पाएगी। अब साइकोपैथिक बफेलो बिल को पकड़ने के लिए वो बेसिकली एक पीस को मिस कर रहा है, जो होता है कोलैबोरेट करना Hannibal Lecter से, जो खुद भी एक साइकियाट्रिस्ट और क्रिमिनोलॉजिस्ट रह चुका है पिछले आठ साल से, और उसको बाल्टीमोर क्रिमिनल असाइलम में रखा जाता है, जहाँ पे उसको अक्यूज किया गया था कि उसने अपने कुछ पेशेंट्स को मार डाला था, जिसके बाद उनकी बॉडीज को उसने डिवावर करा था। माना जाता है कि लेक्टर को कुछ ना कुछ जरूर मर्डर के बारे में अच्छा खासा मालूम है, मगर डॉक्टर लेक्टर जो है वो मना कर देता है कॉर्पोरेट करने से, तो क्रॉफर्ड डिसाइड करता है कि वो स्टार्लिंग को भेजेगा उसके पास, जिससे कि वो जो केस है वो सॉल्व हो सके, इस होप में कि शायद वो परसुएट कर सके उसको कुछ बताने के लिए। आगे चल के स्टार्लिंग शेड्यूल करती है एक मीटिंग Hannibal Lecter के साथ, जहाँ पे क्रॉफर्ड और चिल्टन दोनों उसको वार्न करते हैं वहाँ जाने से पहले। और चिल्टन जो है वो एक्चुअली डायरेक्टर है उस असाइलम का। वो बोलता है कि जरूरी बात यह है कि अपने बारे में वो कुछ भी ना बताए या फिर अपनी कुछ ज्यादा ही अवेलेबिलिटी लेक्टर के सामने ना दिखाए। जब वो लोग लेक्टर के सेल की तरफ जा रहे होते हैं तब चिल्टन उसको बताता है कि 1981 में 8 जून वाले दिन लेक्टर ने कंप्लेन किया था कि उसके चेस्ट में पेन हो रहा है, और जब उसको पैंट्री में लाया गया था तब उसने एक नर्स को अटैक करके उसके जॉस को डिफॉर्म कर दिया था, जिसके बाद उसने उसकी एक आग भी निकाल दी थी और उसके टंग को खा लिया था। और ये सब करने के समय उसका जो पल्स है वो एकदम नॉर्मल था, 85 बीट्स पर मिनट। अब जब दोनों की मुलाकात होती है तब वो इमीडिएटली दिखाता है कि उसके पास बहुत ज्यादा अमेजिंग सी मेंटल एबिलिटीज हैं, जो रेगुलर लोगों से भी काफी ऊपर है। ऑल्सो यहाँ हमको ये भी मालूम चलता है कि Hannibal Lecter ड्राइंग करने में बहुत अच्छा है। इन जनरल देख के लगता है कि वो काफी ज्यादा काम इंसान है, और लेक्टर को यहाँ पे क्लारेंस की जो इंटेंशन है उसका भी मालूम चल जाता है कि वो उससे बहुत ज्यादा कर्टियस इसलिए है जिससे वो उसके केस के बारे में और इन्फॉर्मेशन निकाल सके। और यहाँ पे स्टार्लिंग को मालूम चलता है कि अगर वो सिंसेरिटी दिखाएगी लेक्टर को तो वो की है लेक्टर से चीजें डिस्कस करने के लिए। अब जब उनकी मीटिंग खत्म होती है तब क्लैरेंस वहाँ से निकल रही होती है, तब लेक्टर उसको वापस आवाज देता है, जो उसको बोलता है कि वो मिस मोफेट को ढूंढे, एक पुरानी पेशेंट है वो उसकी। कुछ दिन बीतते हैं और असाइलम में एक पेशेंट जिसका नाम मिग्स है वो मर जाता है।
उस दिन लेक्टर पूरे आफ्टरनून उसको विस्पर कर रहा था, जिसके बाद मिक्स रोने लग गया था। और जब वो स्टाफ को मिला तो अब उसने खुद की ही टंग को स्वॉलो करा हुआ था। अब लेक्टर ने ये इसलिए किया था क्योंकि मिक्स असल में बहुत ज़्यादा रूड था क्लैरेंस के, और लेक्टर को इम्पोलाइट लोग बिल्कुल भी पसंद नहीं है। एक शाम को क्लैरेंस को कॉल आता है उसके बॉस से और वो पूछता है मोफेट के बारे में, वो पेशेंट जिसके बारे में लेक्टर ने उसको बताया था। और आगे क्लेरेंस उनको बताती है कि लेक्टर ने सारे ट्रेसेस ही खत्म कर दिए थे अपने पेशेंट्स के। जब उनकी आखिरी बार बात हुई थी, तब लेक्टर ने उसको बोला था कि वो अपने अंदर डीपली देखे और उसको लगा था शायद योर सेल्फ एक्चुअली में कोई जगह है। इनफैक्ट देखा जाए तो योर सेल्फ एक स्टोरेज फैसिलिटी है बाल्टीमोर में और वो उस जगह के लिए निकल जाती है। वहाँ पे एक आदमी उसको बताता है कि 1980 के बाद से उस स्टोरेज फैसिलिटी के अंदर कोई भी नहीं आया है। उस स्टोरेज के अंदर उसको एक पुरानी गाड़ी मिलती है, जिसके बाद उस गाड़ी के अंदर जाती है वो, जहाँ पे उसको एक आदमी मिलता है जिसके शक्ल पे पूरा मेकअप होता है। उसी रात वो असाइलम भी जाती है Hannibal Lecter से बात करने के लिए, जिससे वो उसको बता सके कि उसको वहाँ क्या मिला। यहाँ पे वो उसको बताता है कि एक्चुअली में मोफेट का रियल नाम जो है वो बेंजामिन रैस्पिल है और वो उसका पहले पेशेंट रह चुका है। यहाँ पे क्लैरेंस उससे पूछती है उसके मेकअप और ड्रेस के बारे में, क्योंकि उसको लगता है कि शायद क्या पता वो ट्रांसवेस्टाइट हो, जिसपे लेक्टर उसको बोलता है कि एक्चुअली ऐसा नहीं है, वो बस मैनिक डिप्रेसिव इंसान था। उनकी बात खत्म होने वाली होती है जब लेक्टर बोलता है कि वो क्लैरेंस की मदद करेगा बफेलो बिल को ढूँढने में, मगर उसको अपने पास को उसको बताना होगा। आगे हमको रात के बीच का दिखाया जाता है, जहाँ पे घुंघराले बाल वाली लड़की अपनी गाड़ी से बाहर आती है घर के अंदर जाने के लिए, मगर वहाँ पे कोई आदमी उसको स्टॉक कर रहा होता है नाइट विजन गॉगल से। जैसे ही वो घर के अंदर जाने वाली होती है कि उसको एक आदमी दिखाई देता है जो एक काउच को ट्रक के अंदर डालने की कोशिश कर रहा होता है और वो डिसाइड करती है उसकी मदद करने का, बल्कि उल्टा वो आदमी उसको काउच को पुश करने के बहाने से ट्रक के अंदर घुसा देता है, जिसके बाद वो उससे पूछता है कि क्या वो साइज़ 14 है, जिसके बाद वो उसको मारने लग जाता है जब तक कि वो बेहोश नहीं हो जाती। एक्चुअली में वो किलर था बफलो बिल। इसके पहले कि वो वहाँ से निकले, वो उसके कपड़े काट देता है सिजर्स से। आगे हमको क्लैरिस को दिखाया जाता है जो बॉक्सिंग प्रैक्टिस कर रही होती है और लोगों के साथ, जहाँ पे उसको एक मिसिंग लड़की के बारे में बताया जाता है और वो वही लड़की होती है जिसको बफलो बिल ने किडनैप किया होता है उस रात। अब हेलीकॉप्टर में हमको मालूम चलता है कि जो बफलो बिल है वो लड़कियों को किडनैप करके ज़िंदा रखता है तीन दिन के लिए। तीन दिन तक वो उनको ना ही रेप करता है ना ही कुछ और, मगर तीन दिन के एंड होने के बाद वो उनको गोली मार देता है, जिसके बाद वो उनकी स्किन निकाल के उनको अलग अलग रिवर्स में जाके डंप कर देता है। आगे हमको जैक क्रॉफर्ड को दिखाया जाता है जिसको नोटिफाई किया जाता है एक बॉडी के बारे में जो बफेलो बिल के विक्टिम रह चुके हैं, वो रिवर के पास मिला है। तो वो और क्लेरिस तुरंत निकल जाते हैं बॉडी को इन्वेस्टिगेट करने के लिए। अब लेक्टर की मदद से क्लेरिस एक साइकोलॉजिकल प्रोफ़ाइल बनाती है किलर के बारे में, जो एक्चुअली में एक व्हाइट किलर है और वो अपने ही स्किन के कलर वाले लोगों को मारता है। वो अपने एक घर में रहता है, ना कि अपार्टमेंट में। वो तीस से चालीस की उम्र के बीच में है, जिसके पास हाई फ़िज़िकल स्ट्रेंथ है। क्लेरिस के वर्ड्स में बफेलो बिल तब तक नहीं रुकेगा जब तक उसको पकड़ा ना जाए। एक बार जब वो उस जगह पर आते हैं जहाँ पे उस लड़की की बॉडी होती है, एजेंट्स उनकी नाक पे विक्स को रब करते रहते हैं जिससे कि उनको स्मेल ना जाए, क्योंकि जो बॉडी है वो डिकम्पोज कर रही होती है। अब आगे चल के बॉडी को एनालाइज करने के बाद क्लेरिस जैक को बताती है कि वो जो लड़की है वो किसी शहर से है क्योंकि उसने ग्लिटर वाली नेल पॉलिश लगा रखी है और उसके ईयर्स भी पियर्स्ड हैं तीन बार। आगे वो उसके नेल्स को और ज्यादा ऑब्जर्व करती है जिसमें से दो असल में टूटे होते हैं और उसके नेल्स के अंदर मिट्टी लगी हुई होती है, जिसका मतलब ये हुआ कि वो उसने वहाँ से भागने की कोशिश करी थी। जब वो लोग उस लड़की का मुंह खोलते हैं फोटोग्राफ करने के लिए उसके दांत को, तो क्लेरिस नोटिस करती है कि उसके थ्रोट के अंदर कुछ अटका हुआ है। वो लोग ट्वीजर की मदद से उस चीज को निकालते हैं बाहर और मालूम चलता है कि एक इंसेक्ट का ककून था अंदर। असल में वो बग अपने आप तो उसके गले में जाके फंसा नहीं होगा, मतलब कि किसी न किसी ने उसको वहाँ रखा था। मगर और ज्यादा टेरिफाइंग पार्ट तब आता है जब वो लोग लड़की के बॉडी को घुमाते हैं। यहाँ पे किलर ने स्किन करा हुआ होता है दो बड़े बड़े डायमंड शेप वाले सेक्शंस को उसके बट के ऊपर। वो जो बग है वो बेसिकली एशिया जैसे जगहों पे पाया जाता है, तो मतलब ये हुआ कि किसी के पास उस बग के अंडे होंगे और उसने उसको बड़ा करा होगा। अगले सीन में हमको एक लैब का दिखाया जाता है जहाँ पे बहुत अलग अलग तरह के इंसेक्ट्स भरे हुए हैं, अलग अलग साइजेस और टाइप के। वहाँ से बाहर निकलते हुए हमको दिखाया जाता है एक जगह जहाँ पे वुमेन की बहुत सारी क्लोथिंग है और आगे हमको एक नेकेड आदमी को भी चेयर पे बैठा हुआ दिखाया जाता है। अगले रूम में एक गड्ढा होता है जिसके अंदर से हमें एक लड़की की आवाज सुनाई पड़ रही होती है जो मदद मांग रही होती है। अब न्यूज पे भी डिसअपियरेंस का आ जाता है कैथरीन मार्टिन का, वो लड़की जिसको बफेलो बिल ने किडनैप किया था। वो एक सेनेटर की बेटी होती है और अगले दिन क्लेरेंस सीधे उठ के असाइलम जाती है जहाँ पे लेक्टर था। क्लेरेंस यहाँ पे उनको बताती है कि उसको कॉपरेट करना पड़ेगा बफेलो बिल को पकड़ने में। उसके बदले में जो सेनेटर है वो एक प्लेस सिक्योर कर देगा उसके लिए दूसरे क्लिनिक पे जहाँ पे उसके पास दुनिया की सारी लग्जरीज होंगी, जहाँ पे उसको पढ़ने को बुक्स भी मिलेंगे और वेकेशन पे भी जा सकता है वो बीच पे। मगर इनमें से कुछ भी नहीं होगा अगर वो रिफ्यूज कर देता है कॉपरेट करने को और सेनेटर की डॉटर मर जाती है। मगर ये सारी चीज देख के लग रहा है कि Hannibal Lecter को इंटरेस्ट नहीं करती, बल्कि उसको क्लेरिस के और ज्यादा पास्ट के बारे में जानने में इंटरेस्ट होता है और वो चाहता है कि वो उसकी पेशेंट बन जाए। अब उसको उसकी मदद चाहिए होती है तो उसके रिक्वेस्ट पे वो सबमिट कर जाती है और उसको बताती है कि उसकी काफी डिस्टर्बिंग चाइल्डहुड रह चुकी है। जब वो छोटी बच्ची ही थी तब उसकी माँ की मौत हो गई थी और कुछ साल के बाद उसके जो फादर थे, जो पुलिसमैन थे, उनकी भी मौत हो गई। डिस्पाइट की लेक्टर बहुत ही ज्यादा ग्रूसम कैनिबलिस्टिक तरह का इंसान है, तब भी वो एक डीप और सिंसियर सिंपैथी फील कर पाता है क्लेरिस की तरफ, जैसे कि उसकी फीलिंग ऑलमोस्ट पेटर्नल टाइप हो। आगे वो ये पूछता है कि क्या ऐसा तो नहीं है कि जो लड़की मारी गई है बफेलो बिल के हाथों वो किसी न किसी तरह से कर्वी हो।
जैसे कि उसको कुछ ना कुछ शायद पता है। इसके बाद क्लेरिस आगे उसको बताती है कि उसने एक इंसेक्ट को उसके गले में डाल दिया था। यहाँ पे लेक्टर बताता है कि जो इंसेक्ट्स को वो बॉडीज के अंदर डालता है, वो आगे चल के बटरफ्लाई बन जाएँगे, सिग्निफाइंग कि वो एक तरह का ट्रांसफॉर्मेशन है। मतलब एक तरह से ये क्रॉस रेफरेंस है बिल्स के ट्रांससेक्सुअलिज्म को लेके, और शायद इसी वजह से इतनी सारी विमेन की क्लोथिंग हमें दिखाई गई थी वहाँ पे उसके पास। जिस मोमेंट पे क्लेरिस उससे और सवाल करने का सोचती है, लेक्टर अपना सर घुमा लेता है और उससे ये पूछता है कि क्या हुआ उसके पेरेंट्स के मरने के बाद। इस बार वो घूमता है उसको सीधे आंखों में देखने के लिए, जिससे वो एम्बेरस फील करे। ये चीज करने से और ज्यादा आसान हो जाता है उसके लिए उसको चीजें बताना। वो उसको ये बताती है कि उसके पेरेंट्स के मरने के बाद वो अपने मदर के एक्वेंटेंसेस के साथ दो महीने तक रही थी, जिसके बाद वो रुक जाती है और इस बार वो लेक्टर से और इन्फॉर्मेशन मांगती है बिल के बारे में। एक तरह से उनके बीच में ये इन्फॉर्मेशन को लेके एक्सचेंज का रूटीन बन गया था। अब यहाँ पे लेक्टर बताता है कि बिल एक्चुअली में कोई रियल ट्रांससेक्सुअल इंसान नहीं है, मगर वो बनना चाहता है। आगे वो ये भी बताता है कि बिल एक्चुअली में इनेट किलर नहीं है, मगर उसके चाइल्डहुड में इतने ज्यादा ट्रॉमास रहे हैं कि वो ऐसा बन गया है। अगले सीन में हमको साइकोपैथिक बफलो बिल को दिखाया जाता है, जो थर्ड पर्सन की तरह बात कर रहा होता है और उसने अपने हाथ में अपने एक छोटे से डॉगी को पकड़ा होता है। वो गड्ढे के अंदर एक लड़की को बोल रहा होता है कि वो लोशन लगाए जो उसने उसको दिया है। पिट के अंदर जो लड़की होती है वो एक्चुअली में कैथरीन मार्टिन ही होती है, सेनेटर की बेटी। जब वो बास्केट ऊपर वापस उठाता है तब उसके दौरान वो देख सकती है ब्लड स्टेन्स को वॉल्स पे उस गड्ढे के, जैसे कि किसी ने वहां से भागने की कोशिश करी थी, और ये देख के वो एकदम से चिल्लाने लग जाती है। अब बिल इतना ज्यादा साइको होता है कि वो उसको चढ़ाने लगता है और उल्टा चिल्लाने लगता है। अब सेनेटर को बिल के बारे में और भी ज्यादा इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है तो वो उसके साथ एक मीटिंग फिक्स करता है। डील बहुत सिंपल सी होती है, जितना ज्यादा बिल के बारे में इन्फॉर्मेशन मिलेगा उतना ज्यादा आसानी से लेक्टर को जगह मिलेगी नए क्लिनिक में, जहां वो आराम से गाना सुन सकता है, बुक्स पढ़ सकता है, पेंट कर सकता है और बहुत कुछ। यहाँ पे लेक्टर बताता है कि बिल का असली नाम लुइस फेंड है और उसको उससे मिलवाया गया था उसके किसी और पेशेंट के थ्रू, क्योंकि वो लुइस के बारे में काफी ज्यादा वरिड था। जब यहाँ पे लेक्टर मिलता है सेनेटर रूथ मार्टिन से अपने मास्क लगाए हुए और रिस्ट्रेंट में, तो वो उसको टॉन्ट करता है, कहते हुए कि क्या उसने अपनी बेटी को ब्रेस्ट फेड किया था। जैसे ही वो वहां से उठ के जाने वाली होती है, वो उसको सच बताने लग जाता है बिल के बारे में। वो ये कि वो एक्चुअली में ब्लॉन्ड है, उसकी ब्लू कलर की आईज हैं, सिक्स फीट टॉल है और वन एटी पाउंड्स का है। वो उसको ये भी बताता है कि वो एक्चुअली में मिड थर्टीज में है और फिलाडेल्फिया में रहता है। क्लेरिस यहाँ पे एक और विजिट करती है लेक्टर को उसके नए क्लिनिक में। यहाँ पे लेक्टर उसको बताता है कि उसके पास जितनी इन्फॉर्मेशन की उसको जरूरत है बिल को लेके, वो सब उसके पास ऑलरेडी है और अब लेक्टर की बारी है उससे सवाल करने की। तो वो उससे इस बार पूछता है कि वो अपने घर से क्यों भाग गई थी। यहाँ पे क्लेरिस उसको काफी डिस्टर्बिंग एपिसोड के बारे में बताती है उसके चाइल्डहुड से, जो काफी हार्ट ब्रेकिंग है, लैम्प्स को लेके जो डेस्टिन्ड होते हैं स्लॉटर के, जो ब्लीड कर रहे होते हैं डिस्पेयर में। वो आगे ये भी बताती है कि उसने कोशिश करा था उन लैम्प्स को फ्री करने का, मगर वो लोग हिल नहीं रहे थे। तो उसने उनमें से एक को अपने हाथ में उठाया और वहाँ से भाग गई, मगर उसको ढूंढ लिया गया था और शेरिफ उसको वापस घर ले आया, जिसके बाद क्लेरिस को ऑर्फनेज में भेज दिया गया था और उस लैम्ब को मार डाला गया था। क्लेरिस उसको आगे ये भी बताती है कि उसको रात में नाइटमेयर्स आते हैं, जहाँ पे उसको लैम्प्स के स्क्रीम करने की आवाजें सुनाई देती हैं और उससे वो उठती है। यहाँ पे लेक्टर सोच रहा होता है कि शायद कैथरीन को बचाने के बहाने से क्लेरिस को वो सब जो लैम्प्स चिल्ला रहे हैं उनके चिल्लाने की आवाजें आनी बंद हो जाएं। जब क्लेरिस को वहाँ से लेके जाने वाले होते हैं तब लेक्टर उसको बिल का साइकोलॉजिकल प्रोफाइल देता है और उसको एनालाइज करने को बोलता है। आगे चल के उसके लिए डिनर लाया जाता है और इसके पहले कि ऑफिसर सेल के अंदर आए, लेक्टर अपने मुंह से एक मेटल पिन निकालता है और उसको अपने लेफ्ट हाथ में छुपा देता है। एक बार जब कफ्स लग जाते हैं तो ऑफिसर अंदर आते हैं सेल के, तब लेक्टर अपने हैंड कफ्स को खोल रहा होता है। जैसे ही पहला एजेंट डक करता है तब लेक्टर उसके हाथ को बाउंड कर देता है हैंड कफ से और सेल डोर को खोलता है अपने पैर से धक्का देके, जिससे कि दूसरा आता हुआ एजेंट नीचे गिर जाए। जिसके बाद वो पहले वाले का फेस बाइट ऑफ करने लग जाता है एक डॉग की तरह। अब उसके मुंह पे खून लगा हुआ होता है, जिसके बाद वो एक पेपर स्प्रे निकालता है और उसको ऑफिसर के पूरे फेस पे लगाने लग जाता है। जिसके बाद वो बटॉन का इस्तेमाल करता है और सेकंड ऑफिसर को मार डालता है। गन शॉट्स की आवाज सुनाई पड़ती है तो सारे पुलिस वाले उस कमरे के अंदर भागते हुए जाते हैं जहाँ पे लेक्टर को उन्होंने बंद करा हुआ होता है, मगर उनके होश उड़ जाते हैं वहाँ का सीन देख के। एक ऑफिसर को लेक्टर ने क्रूसीफाई कर दिया होता है और उसका पेट खुला हुआ होता है। दूसरा वाला पुलिस ऑफिसर जमीन पे होता है और उसके पूरे फेस पे खून लगा हुआ है। जब पुलिस वाले एलिवेटर को नीचे लेके जा रहे होते हैं तो उनको ऊपर सीलिंग पे खून के निशान दिखाई देते हैं, तो उनको लगता है कि शायद लेक्टर उनके ऊपर है। वो हल्का सा दरवाजा खोलते हैं छोटा सा ऊपर सीलिंग का और मरा हुआ लेक्टर ऊपर से नीचे गिरता है। जो पुलिस ऑफिसर इस बार जमीन पे था उसको लेके जाया जाता है हॉस्पिटल में, मगर किसी पॉइंट पे आके वो अपने क्रिब से उठता है, अपने फेस को हटाता है एक मास्क की तरह और मालूम चलता है कि वो एक्चुअली में डॉक्टर Hannibal Lecter है। उसने एक पुलिस ऑफिसर का फेस कट करके मास्क की तरह यूज किया होता है और अपने कपड़े भी उसके साथ एक्सचेंज करे होते हैं। पर अगले सीन में हमको और भी ज्यादा कुछ अजीब चीज दिखाई जाती है। यहाँ पे बफलो बिल अपने एक विक्टिम का स्किन सिल रहा होता है और क्लैरेंस यहाँ पे डिसाइड करती है विजिट करने का बिल के पहले विक्टिम के घर को। उस बच्ची के कमरे के अंदर उसको उसकी बहुत सारी पिक्चर्स मिलते हैं उसके अंडरवेयर में और क्लोजेट के अंदर उसको एक ड्रेस मिलता है जिसमें वैसे ही सेम डायमंड के सेक्शंस कटे हुए होते हैं बटक्स के पास जैसे उस बॉडी में थे। यहाँ पे क्लेरिस रियलाइज करती है कि बिल अपने विक्टिम को शायद पहले से जानता था और वो ये भी रियलाइज करती है कि बिल एक्चुअली में उसी शेप में स्किन को काटता है वुमेन के ड्रेस में जिसको वो पहनता है। तब तक आगे चल के क्लेरिस को जैक क्रॉफर्ड का दोबारा से फोन आता है जो उसको बताता है कि उन्हें बिल का लोकेशन मालूम चल गया है और वो उसको जल्द ही पकड़ लेंगे। यहाँ पे आगे चल के हमको अब कैथरीन के गड्ढे का दिखाया जाता है। यहाँ पे वो एक बोन का पीस यूज करती है बिल के डॉग को गड्ढे के अंदर लाने के लिए और तब तक बफलो बिल अपना मेकअप कर रहा होता है। आगे चल के डॉग उस बोन को बाइट करता है मगर कैथरीन बकेट को नहीं पकड़ पाती उस डॉग के साथ। ये सारी चीज़ होते हुए बिल को सुनाई नहीं दे रहा होता है क्योंकि वहाँ पे म्यूज़िक चल रहा होता है। यहाँ पे कैथरीन एकदम डेस्परेट होती है, मगर बिल दूसरी तरफ़ अपना कैमरा ऑन करके उसके सामने डांस करने लगता है। डिस्पाइट आगे चल के जैक बार बार क्लेरिस को बता रहा होता है कि उनको मालूम चल गया है कि बिल कहाँ पर है, फिर भी वो डिसाइड करती है कि वो जाके एक फॉर्मर को वर्कर से बात करेगी, पहले वाले विक्टिम के। वो लड़की बताती है कि वो नहीं जानती उसके बॉयफ्रेंड के बारे में मतलब कि बिल के बारे में, मगर उसके साथ मिलके वो किसी सर्टेन मिस लिपमैन की मदद कर रही थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ओल्ड है। तो यहाँ पे क्लेरिस डिसाइड करती है कि वो सीधे जाके मिस लिपमैन से ही बात करेगी। तब तक क्रॉफर्ड और उसकी टीम उस घर पे आती है, मगर वहाँ पे अंदर उनको कोई नहीं मिलता मतलब कि बिल वहाँ नहीं रहता है। तब तक बिल को अपना डॉग पिट के अंदर दिखाई देता है कैथरीन के हाथ में। यहाँ पे कैथरीन उसको धमकाती है कि वो उसके डॉगी को हर्ट कर देगी अगर उसको उसने नहीं छोड़ा तो। वो अपने हाथ में गन लेता है, मगर अचानक से कोई घंटी बजाता है उसके घर का, और वो एक्चुअली में क्लेरेंस होती है। यहाँ पे क्लेरेंस के रिएक्शन से ये हमें समझ में नहीं आ रहा होता कि वो बिल को एकदम से पहचान पाई है कि नहीं, मगर तब भी वो उसको बात करने को बोलती है। मगर जब उसको बटरफ्लाई दिखाई देता है उसके घर के अंदर और वहाँ पे सिलने के और भी सारे सामान पड़े हुए होते हैं, तब वो रियलाइज़ करती है कि वो एक्चुअली में है कौन। वो तुरंत अपना गन निकाल के उसके तरफ़ पॉइंट करती है, मगर ये चीज़ देख के बिल बिल्कुल भी घबराता नहीं है और चुपचाप जल्दी से वहाँ से भागता है। वो उसको बेसमेंट में फॉलो करती है, जहाँ पे वो गड्ढा भी होता है, जिसके बाद वो लैब के अंदर जाती है, जहाँ पे वो सारे इंसेक्ट्स होते हैं और वहाँ पे उसको अंदर एक टब मिलता है जिसमें मिस लिपमैन की बॉडी होती है। तभी अचानक से वहाँ की लाइट चली जाती है। यहाँ पे बिल अपने नाइट विजन गॉगल्स का इस्तेमाल कर रहा होता है, मगर क्लेरिस को कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा होता। यहाँ पे क्लेरिस बहुत ज़ोर ज़ोर से सांस ले रही होती है जब वो कुछ ढूंढ रही होती है पकड़ने के लिए। बिल क्लेरिस से कुछ इंच ही दूरी पे होता है और वो उसको टच करने वाला ही होता है और वो गन को लोड करता है, मगर इसकी आवाज़ क्लेरिस सुन लेती है और वो तुरंत मुड़ती है पीछे और गोली चला देती है। अंत में लेक्टर ने जो सारी अपनी कॉर्पोरेशन को ट्रेड करा था और ज़्यादा फ्रीडम पाने के लिए वो मैनेज कर गया था वहाँ से भागने का और वो अपने ट्रेल को ऑल टुगेदर लूज कर दिया था। आगे हमको दिखाया जाता है कि क्लेरिस को प्रमोट किया गया है स्पेशल एजेंट में एफबीआई के। जब उसके प्रमोशन का रिसेप्शन चल रहा होता है तब उसको Hannibal Lecter से फ़ोन आता है, जो उसको बहामास से फ़ोन कर रहा होता है, जो उससे पूछता है कि क्या उसको अभी भी लैम्प के चिल्लाने की आवाज़ें आती हैं या वो फाइनली बंद हो गई हैं। मतलब कि जो पास के जो गोस्ट और ट्रॉमास थे, क्या वो उसके चले गए हैं या अभी भी कुछ बाकी है। यहाँ पे जब उसको श्योर होता है कि उसको ट्रेस नहीं किया जा सकता तो वो उसमें कन्फाइड करता है कि वो एक पुराने दोस्त के साथ डिनर करने वाला है और हमें उसकी निगाहें एक जेट के तरफ़ जाते हुए दिखाई जाती हैं, जिसमें से डॉक्टर चिल्टन बाहर आ रहे होते हैं। चिल्टन को लेक्टर के भागने के बाद काफ़ी डेंजरस फील हो रहा होता था और वो छुपने के लिए कोई सीक्रेट लोकेशन ढूंढ रहा था। वो फाइनली उसी जगह पे एंड अप हो गया जहाँ पे लेक्टर ऑलरेडी है। यहाँ पे लेक्टर अपने आप को क्राउड के साथ ब्लेंड इन करता है और एकदम आराम से डिस्क्रीटली शिल्टन के पीछे वॉक करता हुआ चला जाता है और मूवी खत्म हो जाती है।
अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel and don't forget to follow me on Instagram. Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thanks for watching, bye.